Welcome to furniture दोस्तों, चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो हमारी है कि हथौड़ी का दस्ता किस तरीके से डाला जाए। जैसे कई बार क्या होता है, carpenter भाइयों का काफ़ी हमें कमेंट आते हैं, मैसेज आते हैं कि बार बार ये हमारा हथौड़ी का हैंडल निकल जाता है कि या टूट जाता है। यहाँ से कई बार हम कील वगैरह मारते हैं, कई बार क्या होता है ये टूट जाता है या निकल जाता है। तो दोस्तों इस वीडियो को अगर आप पूरा देखोगे, आपका हैंडल तो बेशक ये पीछे से टूट जाएगा, पर कभी भी यहाँ से हथौड़ी नहीं आपकी निकलेगी। और मैं इस वीडियो में ये भी बताऊंगा कि कौन कौन सी वुड इस्तेमाल करनी चाहिए इसे हमें दस्ते के लिए और कितने प्रकार की हमारी ये हथौड़ी होती है। और इस वीडियो का जो सा लाइक का टारगेट रखा हमने पाँच हज़ार का रखा, ये मुझे पता carpenter भाई वीडियो चालू होने से पहले लाइक का बटन दबा देंगे और carpenter भाइयों में अपने में वीडियो शेयर करेंगे। चलो वीडियो शुरू करते हैं।
सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन का बटन दबाएं हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
चलो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं और मैं आपको बताऊंगा हथौड़ी कितनी प्रकार की होती हैं। दोस्तों आप मेरे हाथ में देख रहे हो, ये इसका जो सा माथा गोल है, ये गोल माथे की है। आमतौर पर आमतौर पर क्या है, carpenter भाई चौरस हथौड़ी भी इस्तेमाल करते हैं क्योंकि वो हमारे वुड में इस्तेमाल नहीं होती। वो क्यों नहीं होती है? क्योंकि जब हम कभी भी टीक प्लाई का काम करते हैं, क्योंकि उसके चार कोने हो जाते हैं, हल्की सी भी हथौड़ी अगर टेढ़ी लग गई तो टीक प्लाई हमारी डैमेज हो जाती है, बिनियर डैमेज हो जाता है, वो हमारे काम की नहीं आती है। वो जो उनसे इस्तेमाल करते हैं वो जैसे अपने ये अपने गाड़ी के होते हैं, डेंटिंग पेंटिंग वाले होते हैं, वो उनके काम की हथौड़ी होती है। अगर वह हाथ में लग भी जाए दोस्तों, उसके साथ एक्सीडेंट बड़ा तगड़ा होता है क्योंकि उसकी धारें चारों बड़ी शार्प होती हैं। मैं अगर कोई carpenter भाई इस्तेमाल करता है तो चौरस हथौड़ी, उसके लिए मैं बुरा मत मानना, मैं मना कर रहा हूँ कि वो हथौड़ी मत इस्तेमाल करें, क्योंकि मैं आपको सिर्फ ज्ञान दे रहा हूँ, बाकी कहना मानना आपकी बात। ये देखिए ये हथौड़ी मेरे पास ये गोल वाली है। ये दोस्तों ये हर एक हथौड़ी ना, जैसे आप चौकटों का काम करते हैं उसके लिए अलग वजन की हथौड़ी होती है, अगर 20 नंबर की कील मार रहे हो उसके लिए अलग वजन की हथौड़ी होती है, जैसे अब हम 14 नंबर की ढाई इंची की कील मार रहे हैं उसके लिए अलग वजन की होती है। जैसे ये 20 नंबर की कील मार रहे हैं, मेरे पास 100 ग्राम की हथौड़ी है सिग्मा की, जैसे ग्लास बीडिंग वगैरह लगाते हैं तो इस ये वाली हथौड़ी देखो ऐसी होती है, ये लंबा है, इसका जो सा माथा भी है ये लंबे में है। ये ये हथौड़ी वैसे बहुत कम मिलेगी, मिलेगी तो आपको पहाड़गंज दिल्ली में मिल सकती है वैसे। और ये है 200 ग्राम की हथौड़ी, जैसे हम ढाई इंची की कील मारते हैं 14 नंबर या 12 नंबर की। और ये है 300 ग्राम की हथौड़ी है, जिससे हम यानी कि अपने जैसे हम चौकटों की कीलें मारते हैं 10 नंबर की, जो उस काम में आती है। और दोस्तों इसमें जो सी वुड हमारे इस्तेमाल होती है, कौन कौन सी वुड बेस्ट है दस्तों के लिए या चौरसी के दस्ते के लिए। सबसे पहली तो वुड आती है नंबर वन पर आती है अमरूद की लकड़ का दस्ता। अगर डाल दिया समझो वो सारी ज़िंदगी नहीं जाएगा। अगर आप चौरसी की दस्ते में भी आप डालोगे, जैसे ये मेरे पास चौरसी है, अगर आप अमरूद का दस्ता आप डाल दोगे इसके अंदर तो समझ लो वो दस्ता कभी फटेगा नहीं, चोट मारते मारते नीचे तो हो जाएगा पर वो कभी फटेगा नहीं। और दोस्तों हम जैसे शीशम का दस्ता इस्तेमाल करते हैं, बबूल की लकड़ का इस्तेमाल कर सकते हैं कर सकते हैं जिस तरीके का आपका काम है। क्योंकि मेरा थोड़ा सा फर्नीचर लाइन का काम है तो मुझे इतनी ज़रूरत पड़ती नहीं, तो मैं अपने सागवान की इसका डालूंगा, वुड का डालूंगा। और दोस्तों हर एक हथौड़ी के साथ इसकी लंबाई का मैटर ज़्यादा होता है, ठीक है। अब जैसे ये मेरे पास हथौड़ी है सौ ग्राम की है, इसके दस्ते की लंबाई मैंने रखी हुई है ये तेरह इंची है, ये कम से कम एक इंची है यहाँ से।
तेरह इंची और एक इंची। और ये है मेरी अपने 200 ग्राम की हथौड़ी है, इसकी जो सी दस्ते की लंबाई है मैंने रखी हुई है, ये है अपनी पंद्रह इंची का है और ये यहाँ से है सवा इंची के करीब है। और जो सी मैं 300 ग्राम की ये हथौड़ी है, ये मेरा दस्ता लंबा होगा कम से कम ये सत्रह इंची के करीब है। और मैं इसको दोस्तों जो सा मैं इसकी यहाँ से चौड़ाई मोटाई रखूँगा, ये एक इंची के करीब रखूँगा और ऐसे डेढ़ इंची के करीब रखूँगा। और हमेशा हथौड़ी का दस्ता डालने से डालने से पहले आपको मैं एक चीज़ बता दूँ, कभी भी दस्ता गोल नहीं होना चाहिए। हमारे carpenter भाई क्या करते हैं, रेगमा लगा के उसको चिकना कर लेंगे गोल। गोल में क्या होता है कि हम जैसे कील के ऊपर वार करते हैं, ये कई बार क्या होता है स्लिप हो जाता है, हमें पता नहीं लगता। तो हमेशा हैंडल जो है इसका दस्ता रखना चाहिए, यहाँ से चौरस होना चाहिए, हल्के हल्के इसकी कोने की यानी कि शेप मार दो, यानी कि हथौड़ी का देखा दस्ता देखने में सुंदर लगना चाहिए, ठीक है। अब मैं आपको ये दस्ता बना के दिखाऊंगा हम किस तरीके से बनाते हैं। दोस्तों सारी मैंने आपको मेन बातें बता दी हैं, चलो इसका दस्ता बनाना शुरू करते हैं। दोस्तों मैं हथौड़ी का दस्ता तैयार कर रहा हूँ। दोस्तों इसको तैयार करने से पहले हमने क्या करना है, इसकी टेपर ये नहीं है कि एक तरफ को ही हमने टेपर कर देनी है। हमने क्या करना है, जैसे ये हमारा डेढ़ इंची का, हमने इसको यहाँ से इतना कर लेना और इधर से इतना कर लेना, यानी कि जो सी टेपर लगेगी हमारी इस तरीके से लगेगी, इसको ये ऐसे लगेगी और ऐसे ऐसे करके लगेगी, और जो सी इधर से भी लगेगी, इधर से भी हमारी इस तरीके से करके लगेगी, यानी कि इसको टेपर जो सी रहेगी दोनों तरफ से टेपर रहेगी। और कभी भी जोन सी लकड़ हमने वो लेनी है जिसकी रग बिल्कुल सीधी हो, टेढ़ी मेढ़ी रग ना हो। रग का मतलब जो से इसके ग्रेन हो बिल्कुल सीधे होने चाहिए, तो उसमें ज़्यादा पावर मिलेगी। मेरे पास मशीन, मैं मशीन के द्वारा करूंगा, अगर आपके पास रंदा वगैरह है तो रंदे से हाथ से भी आप कर सकते हो। दोस्तों मैंने मशीन से रंदा वगैरह लगा दिया है और बाकी जो हम फाइनल टच करेंगे वो हाथ वाले रंदे से करेंगे। एक बार मैं आपके पास आके आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए दोस्तों, यानी कि जो सी मैंने टेपर भी मारी है, ये नहीं कि एक तरफ को मार दिए मैंने, दोनों तरफ को। अगर ये डेढ़ इंची है तो समझ लो मैंने आधी अपना तीन सूत इधर से मारी है, तीन सूत इधर से मारी है, यानी कि दोनों तरफ से टेपर इसकी मारी है। और दोस्तों बैक में जो सा मैंने आपको बोला था शुरू में कि हमारा हैंडल गोल नहीं होना चाहिए, सिर्फ हमने कोने गोल करने हैं। इससे क्या होता है हैंडल हमारा स्लिपिंग नहीं करेगा कभी भी। अब चलो हा, हाथ की मदद से इसको हम इसको शेप देते हैं।
अब दोस्तों इस हम क्या करेंगे, इस हैंडल के हल्के हल्के कोने गोल कर लेंगे, ठीक है। इसके हल्के हल्के से कोने गोल लगेंगे कर लेंगे जिनसे हमारे हाथ में ये चुभे ना। इसको फाइनल टच के लिए हम क्या करेंगे, इसको चार इंची का रंदा लेंगे हम। दोस्तों दस्ते के हमने कोने गोल कर दिए हैं और यहाँ से भी हमने इसका जो सा पैना बिल्कुल ठीक कर लिया है। अब क्या करेंगे, हम इसके अंदर डालेंगे, हथौड़ी के अंदर डालेंगे। ये देखिए, ये बिल्कुल राउंड में नहीं है, सर्कल में नहीं है, ये हल्का सा, ये देखिए मैं आपको फिर एक बार दिखा देता हूँ। और ये मेरी हथौड़ी है। और दोस्तों हथौड़ी का जो सा 300 ग्राम वाला पोर्शन होता है वो हम बाहर की तरफ रखते हैं, क्योंकि आमतौर पर इंसान को पता लग जाता है कि मेरी 300 ग्राम की हथौड़ी है। ये इस तरीके से इसमें फिट होगा। दोस्तों दस्ते की हमने पूरी शेप बना ली अच्छी तरीके से, तो हम हथौड़ी में फिट कर देंगे। तो हाँ दोस्तों, एक चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ, कई carpenter भाई मुझे पूछते हैं बोश की हम ड्रिल मशीन कहाँ से ले। तो दोस्तों मैं इसका क्या करूँगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा अमेजोन का, तो वहाँ जाके आप परचेज कर सकते हो। दोस्तों इसको क्या करेंगे, हम हल्की हल्की ऐसे चोट मारेंगे। दोस्तों इसको जब हमने अंदर पक्का कर दिया है तो ये हमारा सॉरी कच्चा है। तो दोस्तों हमने ये भी देख लेना कि हमारा दस्ता ना तो इधर को टेढ़ा हो ना इधर को, ये देखो दोनों तरफ को बिल्कुल सीधे हैं। अब जो सा मैंने आपको बोला था कि ये अपना दस्ता बेशक टूट जाए पर यहाँ से हथौड़ी नहीं निकलनी, उसका क्या प्रोसीजर है, हम क्या जितना अंदर गया इतना हम इसको निशान लगा लेंगे। और क्या करेंगे दोस्तों, इसको बाहर निकाल लेंगे, कॉन्टैक्ट ज़्यादा हो गया, इसको बाहर निकाल लेंगे। और दोस्तों इसको क्या करेंगे ना, हम तो यानी कि हैंड कटर के साथ इसको नहीं देंगे। कई carpenter भाई क्या करते हैं, अपना हैंड कटर उल्टा करके ऐसे देते हैं, उससे दोस्तों एक्सीडेंट का ज़्यादा चांस है, अगर निकल गया हाथ नीचे जाके लगा। आप क्या करना है, इसके सेंटर में ये ऐसे कर लेना, ये देखो इसके सेंटर में ऐसे कर लेना और आरी की मदद से यहाँ तक इसको चीर देना हमने, ठीक है।
दोस्तों सेंटर पे मैंने चीर दे दिया है। अब क्या करेंगे, हम इसकी फन्नी तैयार करेंगे, ठीक है। दोस्तों इसकी फन्नी तैयार कर रहे हैं, वो भी हम सागवान में ही कर रहे हैं। दोस्तों अब क्या करेंगे, इस दस्ते को हथौड़ी के अंदर हम डालेंगे, ठीक है। हमने चीर पहले दे दिया था, फन्नी हमारी तैयार है। अब हम इसको पक्का करेंगे। जिस तरीके से आपने इसका दस्ता सेटिंग किया हो ना, उसी तरीके से आपने डालना, ये नहीं कि उल्टा सीधा करके डाल देना। ये डल गया। दोस्तों ऐसे भी हमारा ये गुनिये में है, यानी कि हथौड़ी का दस्ता, हथौड़ी कभी भी हमारी अंदर की तरफ नहीं होनी चाहिए ना बाहर की। अगर बाहर की तरफ होगी तो हमारी कील हमेशा टेढ़ी हो जाएगी, अंदर की तरफ होगी फिर भी हमारी कील टेढ़ी हो जाएगी, ठीक है। ये हो गया हमारा। तो अब हम इसके अंदर फन्नी मारेंगे। फन्नी किसके साथ मारेंगे, या तो आप एर्लाडेट के साथ भी मार सकते हो, या पॉलीफिक्स का जेल है मेरे पास, मैं उसके साथ भी मार दूंगा, यानी कि एकदम हमारा काम पक्का हो जाएगा। दोस्तों इसके अंदर हम फन्नी लगाएंगे, या एर्लाडेट के साथ भी लगा सकते हैं, मेरे पास पॉलीफिक्स एक्टिवेटर है। पहले हम इसकी स्प्रे करेंगे, इसके ऊपर स्प्रे करेंगे, फिर इसके ऊपर पॉलीफिक्स का हम जेल लगाएंगे। दोस्तों एकदम ये पत्थर की तरह हो जाएगा, यानी कि इसके लिए ये नहीं कि आपको 24 घंटे चाहिए सूखने के लिए, सिर्फ 2 या 3 सेकंड में ये पक्की हो जाएगी। ये देखिए, थोड़ा सा यहाँ भी हम डाल देंगे जेल। इसके साथ क्या है, ज़िंदगी भर हमारा बस्ता, दस्ता सील हो जाएगा। इसके दोस्तों कभी ये शिकायत नहीं आएगी कि हमारा दस्ता बाहर निकल गया। अब एक्टिवेटर इसके ऊपर लगा देंगे फिर हम। अब दोस्तों ये बिल्कुल इसकी यहाँ से कटिंग करके 1-2 मिनट में बिल्कुल सील्ड हो जाएगा, यानी कि दस्ता यहाँ से टूट जाएगा, कभी हथौड़ी में से नहीं निकलेगा। या आप और भी कर सकते हो, यहाँ एक होल मार के यहाँ पर आप पेचकस भी लगा सकते हो, पर उसका फ़ायदा कुछ नहीं होता क्योंकि ये हमारा दस्ता कमज़ोर पड़ जाता है यहाँ से। दोस्तों ये हमारा सूख गया, 2-3 मिनट के अंदर ही सूख गया। अब इसकी हम कटिंग करेंगे।
कटिंग करने के बाद फिर हम क्या करेंगे दोस्तों, इसके ऊपर ये एक्टिवेटर का स्प्रे करेंगे और बिल्कुल शीशे की तरह हो जाएगा। ये देखिए दोस्तों, दस्ता देखो हमारा बिल्कुल सील्ड हो गया, बिल्कुल ग्लास की तरह बन गया। ये देखो सामने आपको बिल्कुल दोनों तरफ से हमने लगा दी, बिल्कुल शीशा बन गया, क्योंकि ये दस्ता यहाँ से टूट जाएगा, यहाँ से नहीं निकलेगा। अब दोस्तों हम क्या करेंगे, पीछे की तरफ से इसकी टेपर लगाएंगे, यानी कि हमारे हाथ में ना लगे ये। दोस्तों इसकी हम टेपर लगा रहे हैं, जिसको हम वेबल बोलते हैं। अब क्या करेंगे, हम सैंडिंग पेपर के साथ इसको रेगमाल लगा लेंगे। दोस्तों हथौड़ी हमारी कंप्लीट हो चुकी है। ये देखिए, अगर कोई कमी वगैरह रह गई है तो कमेंट बॉक्स में आप भाइयों ने ज़रूर बताना मुझे, क्योंकि मैं इतना बड़ा कारीगर नहीं हूँ जितने आप लोग मुझे देखते हो। आप लोगों ने सिखाया, मैंने वैसे ही कर दिया। दोस्तों हथौड़ी का मैंने सब कुछ बता दिया, इसे लेके जड़ तक कैसे हमें कौन सा हमें वुड इस्तेमाल करनी है, किस तरीके से हमें पक्का करना चाहिए कि हथौड़ी हमारी हैंडल से बाहर नहीं निकलनी चाहिए, सारी चीज़ मैंने वीडियो में बता दी। और दोस्तों नेक्स्ट वीडियो आपको किस चीज़ पर चाहिए वो आपने बताना। कोई भी चीज़ आपको मुश्किल लगती हो, पर मुश्किल लगती नहीं होगी आपको, क्योंकि आप मुझसे ज़्यादा कारीगर हो, तो फिर भी छोटा भाई समझ के कुछ भी मुझे बताना, मैं उस पर वीडियो बताऊँगा, बनाऊंगा। और दोस्तों ये आपको वीडियो कैसे लगी, अच्छी लगी चैनल को लाइक करना, सब्सक्राइब करना, साथ में बेल आइकन का बटन दबाने के बाद ऑल का बटन दबा देना, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगी। धन्यवाद।